Hello guys, welcome back. मैं हूं Sanjiv Pandey, ये है आयरा पांडे, और आज हम करने जा रहे हैं एक बहुत ही जबरदस्त चैप्टर 10th का, ठीक है, और बहुत ही लेंदी हो सकता है। I hope मेरे लेंदी बोलने का मतलब आप समझ रहे हो, ठीक है। नो डाउट मॉरली बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये, ठीक है, बट ठीक है, हो जाएगा, जल्दी हो जाएगा। और सर ये बेबी को लेके क्यों पढ़ा रहे हो, ठीक है, बहुत सारे कमेंट आएंगे I know, but आज रविवार है और रविवार के दिन ज्यादातर आयरू का जिम्मेदारी मेरे ऊपर होता है, तो आज, आज आयरू ने मुझे छोड़ा नहीं, तो I thought कि चलो भाई ठीक है, आधे घंटे के अंदर वैसे भी खत्म हो जाना है, सो I take it. आप बस चैप्टर पे ध्यान लगाना, ठीक है, और ये बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करेगी, मैंने बहुत ही बड़ा प्रॉमिस लिया है इससे, है ना आयरू। चलिए तो शुरू करते हैं आज का चैप्टर, और Dabangg सीरीज में ये आखिरी चैप्टर है आपके टर्म 2 का, और मजा आएगा भाई साहब, बिल्कुल मजा आएगा। और आज तो आयरू भी पड़ेगी, ठीक है। तो यहां पर हम बात करें सबसे पहले जो इस चैप्टर के अंदर है ना, वो है, आ, वेट वेस्ट और ड्राई वेस्ट के बारे में। Now what is wet waste, what is dry waste. आपने मतलब चैप्टर में आपको क्या दिया हुआ है, चैप्टर में आपको दिया हुआ है डिग्रेडेबल, या फिर मैं कहूं तो biodegradable waste and non biodegradable waste. Non biodegradable waste, ठीक है। तो यहां पर, अ, जो भी हमारे घरों से वेस्ट निकलता है बच्चा, ये दो टाइप का हो सकता है, और इसके लिए आजकल, अ, अ, मेरे ख्याल में इंडिया में भी बहुत सारे सिटीज में, बहुत सारे, अ, गांवों में भी आजकल क्या किया जा रहा है, गीला कचरा सूखा कचरा दोनों को अलग-अलग किया जा रहा है, ठीक है। तो गीला कचरा सूखा कचरा किस चीज से रिलेटेड है, it is not related to पानी और समथिंग, ठीक है, इट इज रिलेटेड टू कि भाई वो डिग्रेडेबल है या नॉन बायोडिग्रेडेबल है, ठीक है। अब जैसे कि ग्लास हो गया, मेटल हो गया, प्लास्टिक हो गया, थर्मोकॉल्स हो गया, ये सब इतनी आसानी से, आ, बैक्टीरियाज या फिर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स उसको, आ, डिग्रेड नहीं कर सकते, डिकम्पोज नहीं कर सकते, तो वो काफी टाइम तक हमारे धरती पे सर्वाइव करेंगे और रहेंगे, और उससे पोल्यूशन भी होगा। सो इसके लिए उसको नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट कहा गया है, ठीक है। और बायोडिग्रेडेबल वेस्ट क्या होता है, ये वो वेस्ट है जैसे देखो अभी ये कोई भी फूड प्रोडक्ट का वेस्ट, फ्रूट का, वेजिटेबल पील्स, ठीक है, आ, इसके अलावा, आ, जो भी प्लांट्स एनिमल्स के जो रिमेन्स होंगे, तो ये सारी चीजें क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म इसको आसानी से डिकम्पोज कर सकते हैं, यानी उससे उतना ज्यादा पोल्यूशन नहीं होगा, ज्यादा टाइम तक वो सस्टेन नहीं करेंगे।
ठीक है। तो इसलिए अब जैसे प्लास्टिक है, तो अभी तुमको पता होगा कई जगहों पे जो बाढ़ आती है, है ना, शहरों में खासकर जो नाले में प्लास्टिक सब जमा हो जाने की वजह से, है ना, ब्लॉकेज की वजह से क्या हो जाता है, पानी का लेवल बढ़ जाता है, बारिश ज्यादा हो गया तो ये सारी चीजें क्या है, दिस इज अ रिजल्ट कि प्लास्टिक एग्जिस्ट कर रहा है, इस वजह से हो रहा है, ठीक है। तो आ, इसके लिए यहाँ पर हम इसको डिफरेंशिएट कर रहे हैं, या फिर हमको यहाँ समझना होगा why to differentiate, because biodegradable waste को अगर हम ऐसे सेपरेट भी कर दें, डिफरेंशिएट भी कर दें, तो इस वाली चीज को अपन यूज कर सकते हैं ना बायोगैस बनाने के लिए, है ना, उसके लिए इस्तेमाल में लाया जा सकता है। आजकल शुरू हो गया वो भी कि वेस्ट से जो गैस प्रोड्यूस हो रहा है वो भी हमारे घरों में आ रहा है, है ना, पाइपलाइंस के थ्रू आ रहा है। तो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट जो है वो उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है अगर सेपरेशन रहेगा। That is so. So chapter के कॉन्टेक्स्ट में क्या दिया हुआ है, biodegradable are those those waste which can be decomposed by micro organisms very easily, and non biodegradable waste are those जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इजीली डिकम्पोज नहीं कर सकते और जिसकी वजह से वो पोल्यूशन में हाथ ज्यादा उनका रोल रहेगा, यहां पर कम। ओके, आगे देखते हैं भाई साहब। आयरु अगला वाला जो यहाँ पर है वो है कि भाई साहब, मतलब टॉपिक से लिमिटेड है यहाँ पर, ठीक है। तो आयरा आप यहाँ पर आ जाओ। ओके, तो ना what is atmosphere, what is lithosphere, what is hydrosphere. अब आपको पता है कि स्पीयर का मतलब क्या होता है, गोला होता है, है ना, स्पीयर इज राउंड, गोल है। तो हमारा अर्थ या हमारा प्लैनेट, हम जिस प्लैनेट पर रहते हैं अर्थ, वो एक स्पीयर ही तो है, राइट। अब उस स्पीयर का यानी हमारे अर्थ का जो जो भी वाटर वाला हिस्सा है, चाहे वो लिक्विड फॉर्म में हो या वेपर फॉर्म में हो या ग्लेशियर फॉर्म में हो, चाहे ओशन में हो, चाहे वो नाले में हो, चाहे वो रिवर में हो, लेक पे हो, पॉन्ड में हो, सो कोई भी जो वाटर वाला हिस्सा है उसको क्या बोलते हैं, hydrosphere. Hydro word generally water या लिक्विड के लिए रिप्रेजेंट करता है। तो हमारे अर्थ का, हमारे स्पीयर का जो वाटर वाला कंटेंट है उसको हाइड्रोस्फीयर टर्म दिया गया है। और हमारे अर्थ का जो एयर वाला कंटेंट है, ठीक है, जिसमें नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, जो एयर वाला कंटेंट है उसको एटमॉस्फेयर कहा गया है। और हमारे ही अर्थ का जो सॉलिड वाला, जो क्रस्ट वाला हिस्सा है, है ना, जो धरती माता है हमारी, है ना, क्रस्ट, मैंटल, कोर सब सुना होगा आपने, तो जो जो सॉलिड पार्ट है उसको लिथोस्फीयर बोलते हैं। So litho is a solid part of the earth, lithosphere. Hydrosphere is a water वाला content and atmosphere is the air वाला कंटेंट, ठीक है। तो हमारे अर्थ पे ये सारी चीजें हैं। अब एक बात ध्यान देना कि हर प्लैनेट पे ये सब चीजें नहीं होती। हो सकता है कुछ प्लैनेट पे वाटर ना हो, हो सकता है कुछ प्लैनेट पे एटमॉस्फेयर ना हो, ये सारी चीजें हो सकती है, ठीक है। कुछ प्लैनेट सॉलिड ही ना हो, गैस से पूरा बना हो, ये भी हो सकता है, ठीक है। तो ऐसे केस में, ऐसे केस में हमारा अर्थ थोड़ा लकी है क्योंकि सब चीजें हैं, और इसी वजह से भैया ये जो प्लांट है, जो एनिमल्स हैं, वो सरवाइव कर पा रहे हैं, लिविंग ऑर्गेनिजम्स यहां पर सरवाइव कर पा रहे हैं।
है ना आयरू, है ना आयरू, हाय कर दो, हाय। बताओ, इतनी शांत तो कभी नहीं रहती है, ठीक है। चलो, तो आई थिंक ये समझती है कि यहाँ पर कुछ चल रहा है, लोग देख रहे हैं ना आयरू। ओके, सो अब ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स इन तीनों के समन्वय की वजह से रह पा रहे हैं और इसीलिए हमारे अर्थ को, हमारे स्फीयर को, हमारे प्लैनेट को बायोस्फीयर कहा जाता है। बायो यानी लिविंग, तो लिविंग ऑर्गेनिजम्स यहां पर रह पा रहे हैं, hence it is also termed as biosphere. ठीक है, देखो हमारा अर्थ है कितना प्यारा सा बना हुआ है, और आयरू देखो यहां पर क्या क्या चीज है, क्या है <laughs> ठीक है, तो ये एलिफेंट, ये डियर, ये ये प्लांट्स है ना, ये सब चीजें यहां पर है ना, ये बर्ड्स, ये फिशेस, ये क्यों रह पा रहे हैं भाई साहब? क्योंकि यहाँ लिविंग कंडीशन बनी है because of that solid, because of that air, because of that water, है ना। तो लैंड, एयर, वाटर की वजह से ये लिविंग कंडीशन बन पाई है और इसलिए अर्थ को क्या कहते हैं? बायोस्फीयर। ठीक है, तो ऐसा सवाल भी आ सकता है क्या? Yes, why earth is called biosphere? Now you have to reason start से यहां से कि भैया यहां पर वाटर भी है, लैंड भी है, यहाँ पर एयर भी है, और ये सारी चीजें जो है लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, है ना, उनके लिविंग के लिए, उनके सर्वाइवल के लिए। हेंस, और इस वजह से हमारे अर्थ पे लिविंग ऑर्गेनिजम्स रह पाते हैं, है ना, प्लांट्स, एनिमल्स, माइक्रोब्स, और uh, इसलिए इसको क्या कहा जाता है? This is called biosphere. ठीक है, अगला है, अरे नीचे उतरना है, जाना नो, कोई बात नहीं, चलो। सो, अब ये बायोस्फीयर तो ठीक है सर, बायोस्फीयर तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, इधर पेड़ भी हैं, इधर बर्ड्स भी हैं, यहाँ पर फिशेस भी हैं, है ना, नीचे छोटे प्लांट्स जो पानी के अंदर प्लैंकटन्स भी हैं, देखो यहाँ पानी के अंदर जो कीड़े मकोड़े वो भी हैं। अब ये सब जो है, अब मैं मैं कह सकता हूं कि हमारे अर्थ पे ऐसे कईयों स्पेसेस हैं, ऐसे कई स्पेसेस हैं जहां पर एक एक पूरा पूरा हैबिटेट बसता है। फॉर एग्जाम्पल, एक पॉन्ड है, एक तालाब है, तो तालाब का जो पानी है भाई साहब, तालाब का जो पानी है या उसके अंदर के जितने प्राणी हैं, क्या उन प्राणियों को अपने खाने पीने के लिए या दूसरी जरूरतों के लिए क्या उनको बाहर डिलीवरी अमेज़न फ्लिपकार्ट पे डिपेंड करना पड़ता है क्या? बिल्कुल नहीं। वो अपनी पूरी जिंदगी, इनफैक्ट अपनी पूरी जनरेशन दर जनरेशन वो उस पॉन्ड में बिता देते हैं। They don't need anyone, बाहर का कोई चीज नहीं चाहिए, वो उसी में अपनी बिता लेंगे, उसी के अंदर का पानी, उसी के अंदर की मिट्टी, उसी के ऊपर का हवा, ठीक है, वहीं का रॉक जो भी है उसको यूज करके वो पूरा साइकिल, उसके अंदर का जो लाइफ साइकिल है, छोटी मछली, बड़ी मछली, फ्रॉग, ठीक है, सब उसके अंदर रह पा रहे हैं। तो वो पॉन्ड अपने आप में एक कंप्लीट लिविंग कंडीशन है।
लेकिन क्या वो पानी और वाटर के बिना हो पाता? नहीं, है ना। तो उस पॉन्ड को मैं क्या कहूँगा, I will call it as ecosystem. क्या बोलूँगा मैं उसको? इकोसिस्टम। इकोसिस्टम क्या होता है? कोई भी ऐसा रिजर्वॉयर, कोई भी ऐसा स्पेस, ऐसा जगह जहाँ पर एक लिविंग कंडीशन या लिविंग ऑर्गेनिजम्स रह पाते हैं, ठीक है, without depending on any other factor. Only देखो, living plus non living, water air जरूरी है ना, जो भी है, तो टेम्परेचर, वाटर, एयर, तो लिविंग प्लस नॉन लिविंग, किसी एक एरिया में लिविंग प्लस नॉन लिविंग को मिला दें तो वो पूरा अपने आप में ही कंप्लीट है। तो मैं उस रिजर्वॉयर को, उस स्पेस को क्या बोलूँगा? इकोसिस्टम। तो इकोसिस्टम इज नथिंग बट किसी भी पर्टिकुलर जगह का बायोटिक प्लस एबायोटिक। बायोटिक यानी लिविंग, एबायोटिक मतलब नॉन लिविंग, ठीक है। तो इसको मिला के हम बोल जाते हैं इकोसिस्टम, ठीक है। तो all plants, all the plants, animals in a particular area considered together with the surrounding, है ना। सिर्फ ये मछली, सिर्फ ये पेड़ नहीं रह पाएँगे, उसके साथ साथ ये सराउंडिंग एयर, वाटर, लैंड जरूरी है ना, उसके बिना तो रह नहीं पाएँगे। तो उनको मिला के लिविंग प्लस नॉन लिविंग, है ना, वाटर एयर सब मिला के क्या बनता है? इकोसिस्टम, किसी पर्टिकुलर एरिया का। Sir give the give an example of ecosystem, जैसे मैंने अभी दिया पॉन्ड, जैसे forest, forest is also an ecosystem. Forest वाले जो एनिमल्स है, प्लांट्स है, वही वहाँ के लैंड, एयर, वाटर को यूज करके they can survive, they can spend their whole life, they can create their childrens, produce their childrens. तो यहाँ पर चिल्ड्रंस, हम्म, ठीक है, तो यहाँ पर फॉरेस्ट भी क्या हुआ? इकोसिस्टम हुआ। इकोसिस्टम बेसिकली दो टाइप के हो सकते हैं, natural ecosystem and artificial ecosystem. जो मैंने पॉन्ड, जो मैंने फॉरेस्ट, जो मैंने रिवर, जो मैंने ओशन कहा, वो सब क्या है? नेचुरल इकोसिस्टम। लेकिन ऐसे ही आर्टिफिशियल वाले में क्या आ सकता है, जैसे कि गार्डन, वो तो हमने बनाया ह्यूमंस ने, एक्वेरियम, फिश टैंक, ये सब क्या है? आर्टिफिशियल इकोसिस्टम, ठीक है। तो दो टाइप के इकोसिस्टम्स हो सकते हैं, नेचुरल और आर्टिफिशियल। अरु इसको लिख लेते हैं, ecosystem can be of two types, natural और आर्टिफिशियल इकोसिस्टम्स, ठीक है। इसके एग्जाम्पल लिख दें। नेचुरल के एग्जाम्पल में क्या बोला मैंने? पॉन्ड, और क्या बोला मैंने नेचुरल इकोसिस्टम में? फॉरेस्ट, एटसेट्रा एटसेट्रा, सब जगह आ जाता है। आर्टिफिशियल वाले में गार्डन, है ना, पॉन्ड, गार्डन, और क्या बोला? एक्वेरियम, ठीक है, ये सब आर्टिफिशियल में आ गया, एटसेट्रा भी डाल दो इसमें, ठीक है। इसके बाद ओ हो हो हो, अरे ये क्या है, ये क्या है, बैड हैबिट। अब यहां पे देखो, चलो तो यहां पर ये छोटा सा प्लांट है, हाँ जी आयरू, ये क्या है, ये एक इंसेक्ट है, है ना। ये क्या है, ये एक माइस है। और अब ये एरो एरो क्यों दिखाया कि भैया प्लांट को ये खाएगा, कीड़ा मकोड़ा खाएगा, कीड़े मकोड़े को ये चूहा खा लेगा, पकड़ लिया। अब ये चूहे को इसने खा लिया, है ना, ये आउल ने खा लिया। So what is this, I am trying to say कि भैया ये क्या है, ये एक फूड चेन है। हमारा इकोलॉजी, हमारे सराउंडिंग में इसी तरह का फूड चेन, कई सारा फूड चेन एग्जिस्ट करता है। So this is a food chain, एक फूड का पूरा चेन है, इसको इसने खाया, उसको उसने खाया, है ना। तो ईटिंग एंड बीइंग ईटन, ये जो चेन बन गया ये फूड चेन है। और ऐसा ही जब बहुत सारे फूड चेन मिल जाएंगे तो क्या बन जाएगा एरू, तो ये बन जाना है फूड वेब। जैसे ग्रास, ग्रास को खाया रैबिट ने भी, इसको खाया माउस ने भी, इसको खाया ग्रास हॉपर ने भी। अब देखो ग्रास हॉपर को फ्रॉग भी खा सकता है, बर्ड भी खा सकता है, फ्रॉग को ऑल भी खा सकता है, स्नेक भी खा सकता है, स्नेक को हॉक खा सकता है, ठीक है, आउल को भी हॉक खा सकता है, ठीक है। इसके बाद माउस को, है ना, उसके बाद रैबिट को। तो आप देखो ये बहुत सारे, देखो ये एक food chain, this is one food chain, this is another food chain, बहुत सारे फूड चेन आपस में जब इंटरलिंक हो जाते हैं, बहुत सारे फूड चेन जब आपस में इंटरलिंक हो जाते हैं तो आयर उसको क्या कहा जाता है, उसको क्या कहा जाता है, उसको क्या कहा जाता है, उसको बोला जाता है फूड वेब, ठीक है, उसको बोलते हैं हम फूड वेब। तो इसका डेफिनेशन देख लेते हैं, ठीक है। Food chain is the series of organisms. क्या है food chain? It is the series of organisms in which each creature, अरे वायर खींच रहे तुम, in which each creature eats the one below it in the series and becomes a source of food for the organisms above it, है ना। अपने नीचे वाले को खा रहे हैं, ऊपर वाले के का शिकार बनेंगे, है ना। तो शिकार बनना, शिकारी बनना और शिकार बनना, ये वाला हिस्सा, हिस्सा होता है इसमें। फूड वेब क्या है यार? What is food web? Food web is a, देखो यही है इंटरकनेक्शन, है ना, बहुत सारे फूड चेन आपस में इंटरकनेक्ट हो गए। It is the natural interconnection of, इसको किसी ने बोला थोड़ी, खुद ब खुद हो रहा है, नेचुरल है। Natural interconnection of food chain and a graphical representation of what eats what in an ecological community. इसी को हम क्या बोलते हैं, you can note it down, और नोट्स तो वैसे भी अवेलेबल रहेंगे, डोंट वरी। ओ हो हो हो, एरू क्या हो गई, एरू को क्या हो गई, एरू को क्या हो गई, एक मिनट, एरू को सर्दी लग गई है, ये।
लो। चलो चलना है मामा के पास, है ना? नहीं, चलो ठीक है, ओके। तो ये हो गया आपका फूड चेन, फूड वेब। अब इसके बाद आते हैं हम फूड पिरामिड। क्या बात है भाई साहब, फूड पिरामिड। तो ये फूड पिरामिड क्यों बनाया गया है, इसकी क्या जरूरत है? This is one graphical representation. ये एक रिप्रेजेंटेशन है जिसमें ये बताने की कोशिश की जा रही है कि एक फूड चेन में सबसे ज्यादा एनर्जी कौन से लेवल पे होती है। जैसे आपको पता होगा जितने भी एनिमल्स हैं, चाहे डायरेक्टली चाहे indirectly, they are depending on plant, है ना। तो ये जो प्रोड्यूसर्स जिसको हम बोलते हैं, जो, जो कि फूड, ऑर्गेनिक फूड को पहली बार प्रोड्यूस कर रहा है, तो ये प्रोड्यूसर्स जो है ये सबसे ज्यादा एनर्जी बेयरर होते हैं, है ना। बहुत सारे प्लांट्स होंगे क्योंकि इतने सारे सब डिपेंड कर रहे हैं ना डायरेक्टली इनडायरेक्टली। सो सबसे ज्यादा एनर्जी किस लेवल पे होती है? बेस लेवल, प्रोड्यूसर की लेवल पे। This is the first trophic level. अगले ट्रॉफिक लेवल पे ये हो गए, पहले भी तूने पढ़ा होगा ये प्राइमरी कंज्यूमर्स, जो जो हर्बीवोर्स होते हैं, हर्बीवोर्स, ठीक है। प्राइमरी कंज्यूमर्स में जो घास फूस खाते हैं डायरेक्टली, है ना, कीड़े मकोड़े भी आएंगे इसमें, ग्रास हॉपर भी आएगा इसमें, ये सारे भी आएंगे। Primary consumers the herbivores, herbivores का जो एनर्जी लेवल होगा ऑब्वियसली इनसे कम होगा, क्योंकि सारा पेड़ पौधा थोड़ी खा लेंगे, बैठ जाएंगे ये, नहीं, उसमें से कुछ ही खाएंगे। तो इसके अंदर क्या हुआ कि एनर्जी, अगर टोटल एनर्जी की बात करें तो हर्बीवोर्स में इससे तो कम ही होगी, इसलिए ये शेप ऐसे हो रहा है, उल्टा सीधा नहीं हो रहा है ना, ये सबसे ज्यादा, फिर उससे कम, फिर उससे कम, फिर उससे कम। तो यानी ये एनर्जी दिखाया गया है कि भाई अगले अगले स्टेप में ट्रॉफिक लेवल 1 2 3 4 है ना, producer, primary consumer, secondary consumer, tertiary, quaternary भी हो सकता है। तो ऐसे लेवल पे हम क्या देख पा रहे हैं कि हर लेवल पे जो एनर्जीज है वो क्या होती जा रही है, कम होती है। बिकॉज हर लेवल पे एक और चीज क्या होगी कि कुछ एनर्जी सराउंडिंग में वो लूज भी करेगा, भाग दौड़ करेगा, है ना, अपनी जिंदगी जिएगा, लाइफ प्रोसेस के अंदर एनर्जी वेस्ट होगी। तो वो सारे होने के बाद जो उसकी जिंदगी, जो उसके बॉडी में बचेगा वही तो इसके, इस, इसको एज अ फूड मिलेगा, ठीक है। इसलिए क्या हो रहा है कि एनर्जीज हर लेवल पे, हर स्टेप पे थोड़ी थोड़ी रिड्यूस हो रही है। अब कितनी एनर्जी शिफ्ट होती है, दैट इज इंपॉर्टेंट। तो उसके लिए पहले हम क्या करें, हम पहले इसकी डेफिनेशन पढ़ लें। A food pyramid is a representation of optimal number of servings to be eaten each day from each of the basic food groups. ठीक है, तो यहां पर वही है कि भाई एनर्जी की बात हो रही है कि हर लेवल पे कितनी कितनी एनर्जी भी फूड एज अ फूड इसको कंज्यूम कर रहा है, तो कितनी एनर्जी यहां पर शिफ्ट हो रही है वो तुमको यहां पर दिखाने, इसके इसी के ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन को फूड पिरामिड कहते हैं। अब देखो यहाँ पर एक बात बताई जा रही है कि आरू यहाँ पर during the transfer of organic food from one trophic level to next, जो हमने अभी देखा, हर ट्रॉफिक लेवल में जब एनर्जी ऑर्गेनिक फूड जब ट्रांसफर हो रहा है, ठीक है, ओनली अबाउट 10%, यहां ध्यान देना आरू, only about 10% of the energy, 10% of the organic matter is stored as a flesh, है ना। जैसे कि एक आरू मैं क्या बोलूं, जो भी प्रोड्यूसर्स है, प्रोड्यूसर्स से जब फर्स्ट लेवल प्राइमरी कंज्यूमर के पास जब फूड जा रहा है, तो वो प्राइमरी कंज्यूमर जितना फूड कंज्यूम किया उसने, ठीक है, मान लो उसने जो केमिकल एनर्जी के टर्म्स में बात करें तो मान लो उसने हजार जूल एनर्जी उसने लिया था वहां से, तो हजार में से लगभग 900 जूल जो है वो अपनी जिंदगी जीते जीते वेस्ट करता रहेगा, मतलब यूटिलाइज करता रहेगा। और जो द, आ, कितना बचा, 100 joule, only the 10% of the energy उसकी बॉडी में एज अ फ्लेश जमा हुई, एज अ केमिकल एनर्जी जमा हुई। जो जब उस उस पर्स या उस ऑर्गेनिज्म को जब कोई ऊपर का लेवल का बंदा खाएगा तो उसके पास बेसिकली कितनी एनर्जी गई, इसकी 10%, क्योंकि इसने कितना लिया था 1000 जूल, इसने 900 जूल तो इसका यूज हो गया, सिर्फ इसकी बॉडी में कितना स्टोर हुआ है ना as a organic compound, that is only hundred joule. तो ओनली 10% हर लेवल पे यही होता है, 10% एनर्जी ही अगले वाले पे जा पाती है, बिकॉज 90% वो लगभग यूटिलाइज करता है, ठीक है। Only 10% of the organic matter is stored as flesh, the remaining is lost during transfer of broken. तो यहां पर ना ब्रोकन डाउन इन रेस्पिरेशन। अब यहां पर देखो इसका एक पिक्टोरल रिप्रेजेंटेशन दिखाया गया है, जैसे घास को डियर ने खाया, डियर को शेर ने खाया, तो बब्बर शेर ने खाया। वैसे आरू ये शेर की आवाज नहीं थी आरू, कौन है ये, कौन है आरू? ओके कोई ना कोई ना कोई ना। तो देखो आप देख सकते हो कि हर लेवल पे इसके बाद जो एनर्जी थी 900 हजार जूल थी, यहां पर हजार जूल जो एनर्जी इसने ली थी प्रोड्यूसर ने फ्रॉम सन, उसमें से 990 उसने अपने सराउंडिंग में सपोज एनवायरनमेंट में लूज हुआ, सिर्फ 10 जूल यहां पर, ना ना 10%, हजार का 10% विल बी 100, ठीक है, तो 100 जूल यहां पर जाएगा, ठीक है। मैं यहां पर थोड़ा सा इसमें नंबर्स में चेंज करता हूं, arrow this is not looking good. तो आप ये कह सकते हो कि जैसे इसके पास अगर 1000 जूल आया प्लांट्स के पास, तो प्लांट्स ने उसमें से थाउजेंड में से 900 जूल जो है, 900 जूल जो है वो क्या कर दिया, वो सराउंडिंग में चला गया, सराउंडिंग में चला गया, और सिर्फ कितना 100 जूल आगे शिफ्ट हुआ हर्बीवोर्स के पास।
हर्बीवोर्स के पास 100 जूल आया, अभी इसका भी क्या होगा, 100 का 10% ही जाएगा अगले वाले में, only 10 joule will be moving to the carnivores, ठीक है, और बाकी जो 90 जूल होगा वो यूटिलाइज होगा उसके लाइफ प्रोसेस में। तो इस तरीके से हर लेवल पे ओनली 10% एनर्जी। मैं अगर पिरामिड में दिखाऊं तो मान लो अगर ये है प्रोड्यूसर, ये है प्राइमरी कंज्यूमर, ये है सेकेंडरी कंज्यूमर, ये है टर्शियरी कंज्यूमर, तो यहां की जो एनर्जी है मान लो 10,000 जूल है, तो इसमें सिर्फ 10% ही अगले लेवल पे जा रहा है, बाकी यहां पर लूज हो रहा है एनर्जी जो, जो भी सराउंडिंग में जा रहा है। So only 10% shifted to next level, यानी कि 1000 जूल। इसका भी जो, जो इसने इसकी लाइफ प्रोसेस में यूज किया, इसने लगभग 90% यूज कर लिया, इसकी बॉडी में सिर्फ 10% ही स्टोर हुआ, मतलब 1000 का उसकी बॉडी में कितना स्टोर हुआ है, ओनली 100, और वही 100 अगले वाले में जाएगा, मतलब only 10% of the energy shifted to next and next and so on. इसी को बोलते हैं 10% लॉ, जिसका स्टेटमेंट हमने अभी वहां पर पढ़ा, दैट इज 10% लॉ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है 10% लॉ, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, याद रखना इसको। आगे काफी बार आता है, काफी फ्रीक्वेंटली आता है। आरू इधर आओ, उआ। चलिए आगे देखें तो ये है, एक मिनट मैं ना आपको पूरा ही दिखा देता हूं। यहां पर बच्चे थोड़े कंफ्यूज होते हैं between the two terms, bio accumulation and bio magnification. Magnify का मतलब होता है कि जूम होना, किसी चीज को मैग्नीफाई, मैग्नीफाइंग ग्लास क्या करता है। तो आप देखना यहां पर, मान लो ये पोल्यूटेंट, मैं आप छोटा सा एग्जांपल दूं, ये पोल्यूटेंट जो पोल्यूशन से जो भी हो रहा है, फैक्ट्री से या जो भी है, वो पानी में जा रहा है। अब वो पानी से मान लो कि एक मछली, suppose this is one fish, एक मछली जो है उस पोल्यूटेंट को उस, उसकी बॉडी में वो मछली के अंदर जा रहा है। तो अभी मान लो ये डे वन है, this is suppose what day one, क्या है ये डे वन। डे वन में मान लो इतनी, इतना पॉइजन उसकी बॉडी में गया, एक रिप्रेजेंटेशन है बस। मान लो ये डे ट्वेंटी में इतना पॉइजन हो गया, मतलब वो खाते ही जा रहा है ना भाई, वो तो पानी के थ्रू या फूड के थ्रू उसकी बॉडी में जा ही रहा है। फिर और टाइम बीता, डे फोर्टी में इतना हो गया, डे हंड्रेड में इतना हो गया, मतलब ऐसा नहीं कि पूरा बॉडी पॉइजन बन जाएगा, ठीक है, पर इसी तरीके से this is one representation just. ऐसे ही हम भी जो, हम जो जैसे मान लो कोई फ्रूट आता है, कुछ आता है, उसको वॉश करके नहीं खाते, मान लो उस पर ग्रेप्स है, सपोज पेस्टिसाइड लगा है, कुछ लगा है, उस पर हर जर्मीसाइड लगा हुआ है, उसको हम खा रहे हैं, हमारी बॉडी में भी वो जो जहर है या वो जो केमिकल है वो दिन ब दिन जमा होते जा रहा है और लॉन्ग टर्म में कुछ ना कुछ बीमारियां बन के साबित होगी, बिकॉज बॉडी में वो एक्युमुलेट होता है। That is called bio accumulation.
टाइम के साथ हमारी बॉडी में हम थोड़ा थोड़ा खा रहे हैं तो विथ टाइम वो बहुत ज्यादा जमा हो जाएगा, दैट इज बायो एक्युमुलेशन। ठीक है, डेफिनेशन देख लो यहां पर। So bioaccumulation is a gradual accumulation of substances such as pesticide or other chemicals in the organism. Okay, that is bioaccumulation. Now what is biomagnification? Biomagnification क्या है वो यहां देखो कि ये एक फूड चेन है भाई, छो, छोटा सा जो छोटे मोटे कीड़े हैं उसको ये ये मछली खा रही है, ठीक है, और ये मछली को ये वाला बड़ा मछली खा रहा है, इस बड़े मछली को ये सुपर बड़ा मछली खा रहा है। तो आप देखोगे जब ये फूड चेन है तो इस फूड चेन में अगर ये जो जहर है, छोटे मोटे जो जो भी केमिकल्स है, ये ये अगर इस पहले लेवल पे ही शामिल हो गए तो सोचो कि ऐसी कितनी मछलियों को ये खाता होगा। तो इनमें अगर तीन तीन चार चार पार्टिकल्स भी होंगे यहाँ पर, कितने पार्टिकल्स हो गए, दस मछली खाई मान लो, तो कितने पार्टिकल्स हो गए, समझो एक में अगर एक पार्टिकल भी थे तो यहाँ दस पार्टिकल हो गए। ऐसे छोटे मछली को ये बड़ी वाली मछली मान लो कई सारी मछली खाती होगी, तो इसके अंदर अगर दस पार्टिकल थे, अगर इसने दस मछली खाया तो इसके अंदर कितने पार्टिकल्स हो गए भाई, सौ पार्टिकल्स हो गए, हंड्रेड पार्टिकल्स हो गए। अब ऐसे सौ मछलियों को ये खा रहे एक ही बार में बड़ा सा मुंह खोल के, तो इसके पास समझो मान लो सौ मछली को खाया या दस मछली को ही खाया मान लो, तब भी इसके पास हजार पार्टिकल्स हो गए। सोचो ऐसे ही ये लगभग बड़ी मछली की तरह हम ही हैं कि हम भी हम एक फूड चेन में हम भी काफी ऊपर लाई करते हैं, जो लोग भी नॉन वेजिटेरियन है स्पेशली, वेजिटेरियन तो सीधा घास फूस खा रहे हैं, जो नॉन वेजिटेरियन है वो फूड चेन में काफी आगे लाई कर रहे हैं। तो जो चीज हम as a non veg consume कर रहे हैं, एरू एरू को प्रॉब्लम हो रही है, जाना है एरू को, है? जाना नहीं, चलो थोड़ी देर में हो जाएगा, ओके ठीक है। तो एज अ नॉन वेज, मैं कहा था नॉन वेज या, तो हमारे बॉडी में भी जो लोग भी नॉन वेजिटेरियन है, आजकल क्यों वेजिटेरियन बनने का ट्रेंड बना है, इसलिए क्योंकि ये जो है इस फूड चेन में जितना आगे, जितने दूर लाई करोगे, जितने ऊपर के लेवल पे लाई करोगे, है ना, वो ट्रॉफिक लेवल्स में, उतना ज्यादा खतरा है, बिकॉज उतना बायोमैग्निफिकेशन का खतरा होगा। That is called biomagnification. हर लेवल पे फूड चेन में जो जहर है वो मैग्नीफाई हो रहा है। आई बात समझ में? So biomagnification is a process by which a compound such as pollutant or pesticide increases its concentration in the tissue of organism, ठीक है, as it travels up the food chain. किसी एक ऑर्गेनिज्म के अंदर टाइम के थ्रू जहर बढ़ते जाना, क्योंकि वो कंज्यूम करता जा रहा है over the period of time, एक ही ऑर्गेनिज्म है, that is called bio accumulation. तुम्हारी बॉडी में एक्युमुलेट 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 हो रहा है हर दिन। पर बायो मैग्निफिकेशन क्या है? इस फूड चेन में हर लेवल पे केमिकल्स का मैग्नीफाई होना is biomagnification. Simple as that. Definition दिया है इसलिए ताकि कंफ्यूजन ना हो। अच्छा, अब इसके आगे बात आगे हम चैप्टर के आखिरी स्लाइड पे। आयरू, आयरू नमस्ते करो, नमस्ते कर दो, नमस्ते। आज कुछ ना कर रही है ये लड़की, है जी यार ना कर रही, पप्पी दो। अरे अच्छा, photo pose, photo pose, photo pose. अच्छा चलो कोई बात नहीं, यहाँ पर तुम डिस्टर्ब कर रही हो यार, गलत बात है ये। चलो, तो ये जो है हमारा क्या है, सन से अल्ट्रावायलेट रेज आता है, which is which are cancerous, है ना। इसमें से काफी सारे कंपोनेंट्स सन के जो रेज आते हैं उसमें बहुत सारे ऐसे कंपोनेंट्स भी होते हैं जो कैंसरस होते हैं, बहुत सारे ऐसे जो है अच्छे भी होते हैं। तो जो अल्ट्रावायलेट रेज और दूसरे कैंसरस रेज को रोकने का काम, प्रोटेक्ट करने का काम कौन करता है? Ozone layer. ओजोन लेयर हमारे एटमॉस्फेयर का काफी ऊपरी सतह है, ऊपरी लेयर है, ठीक है। ओजोन इज नथिंग बट क्या है ये, ओ थ्री, ऑक्सीजन का ही ट्राइएटॉमिक मॉलिक्यूल है। हम जो हमारे लेवल पे जो यहाँ पर जो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन है वो ओ टू है, जो हमारे लिए अमृत है, है ना, प्राणवायु। और यहाँ पर जो टॉप लेयर पे है वो भी हमको बचा रहा है। वैसे वो मतलब पॉइजन हमारे लिए वो ठीक नहीं है ओजोन लेयर, पर वो ऊपर के लेयर में है, वो, वो हमको क्या करता है, अल्ट्रावायलेट रेज और दूसरे कैंसरस रेज से हमको बचाता है। मतलब अगेन ऑक्सीजन उस लेवल पे भी हमको बचा ही रहा है जहां हमारे, हमारे लिए घातक हो सकता है। यहाँ पे ओजोन ऊपर जाके वो हमारे लिए इतना ज्यादा यूजफुल है, ठीक है। तो ओजोन लेयर अल्ट्रावायलेट रेज से हमको बचा रहा है, बहुत अच्छी बात है सर। अब बात ये हो रही है ओजोन बना कैसे। तो ओजोन बनने का प्रोसेस काफी पहले ये बहुत सारा ओजोन लेयर बहुत थिक बन चुका था। वैसे ओजोन बना है इसी यूवी रेज से, ये बात याद रखना कि अल्ट्रावायलेट रेज ने ही ऑक्सीजन को ओजोन में बदला था या बदला है, जो चलता है थोड़ा slow process. So three oxygen molecule converts it into two ozone, three two six, three two six, ठीक है, इसमें इसको कन्वर्ट करता है, ठीक है। और ये कौन कर रहा है, यूवी रेज ही कर रहा है। ओके, मतलब एक बात समझो कि जिसने ओजोन को बनाया, अल्ट्रावायलेट ने जिसने ओजोन को बनाया वही उसको रोक रहा है, मतलब ओजोन ही उसको रोक रहा है। मतलब इट इज जस्ट लाइक कि शंकर भगवान ने, शंकर भगवान के बेटे ही थे गणेश, और गणेश ने ही शंकर भगवान को रोका था, है ना। वो याद होगा तुमको वो इंसिडेंस कि वो पार्वती जी आ, का जो महल था वहां अंदर जाने से रोका था। वो कार्टून में भी है आई गेस, ठीक है, आयरु देखती है वो, ठीक है। सो, वैसे ही है कि लगभग अल्ट्रावायलेट रेज ने ही ओजोन को बनाया है, पर ओजोन उस अल्ट्रावायलेट रेज को अंदर धरती पर आने नहीं देता, ठीक है। तो ये चीज हो रही है, अच्छी बात है, चलो जो भी है, ठीक है। तो ओजोन कैसे बनाया, देखो पहले जो डायटोमिक ऑक्सीजन होता है उसको ब्रेक करने का काम यूवी रेज करते हैं, और एक बार वो ब्रेक हो गया, ऑक्सीजन मॉलिक्यूल अलग अलग हो गए ओ और ओ, तो वही जो सिंगल ऑक्सीजन है वो दूसरे डाई ऑक्सीजन से मिल जाएगा और फिर ट्राई ऑक्सीजन बना लेगा, ठीक है। तो बेसिकली ऐसा है कि बहुत सारे डाई ऑक्सीजन है, ओजोन क्या करता है? ओजोन इसको ब्रेक करता है और एक एक्स्ट्रा, एक ऑक्सीजन को यहां जोड़ देगा, एक ऑक्सीजन को यहां जोड़ देगा। तो यानी ये भी क्या हो गया, ट्राई ऑक्सीजन बन गया, ये भी ट्राई ऑक्सीजन बन गया, ओजोन बन गया ना दोनों, ठीक है। तो ऐसा ओजोन का फॉर्मेशन ऐसे हुआ है। लेकिन now what we are doing is कि हम एक बहुत ही घातक गैस यूज कर रहे हैं एज अ कूलेंट गैस, जिसका नाम है CFC, chlorofluorocarbon. What is that? Chlorofluorocarbon. ये जो सीएफसी है, this is depleting, depleting the ozone, ozone layer, जो कि साल दर साल देखो ये 81, 87, 93, ओजोन लेयर का कितना डिप्लीशन हो गया वो आप देख सकते हो। अब तो और ज्यादा हो गया, ये 99 तक का डेटा है, ठीक है। तो ये सीएफसी सर कूलेंट गैस है, कहाँ पे यूज करते हैं हम? एयर कंडीशंस में, रेफ्रिजरेटर, जेट प्लेन, एरोसॉल्स, ठीक है। तो ये सीएफसी वैसे अब यूज करना इसको बंद कर दिया गया जब से ये खतरा पता लगा है। अब नाइट्रोजन और दूसरे गैस जो है वो यूज हो रहे हैं एरो, ठीक है, नाइट्रोजन नहीं, अमोनिया और दूसरे गैस यूज हो रहे हैं। तो लेकिन फिर भी इसने काफी, अभी भी ऐसे नहीं कि ऐसे एकदम बंद कर दिया गया, बट स्टिल मतलब कम यूज हो रहा है। तो ये सीएफसी जो है वो क्या कर रहा है, ओजोन लेयर को डिप्लीट कर रहा है, छेद कर रहा है मान लो उसके अंदर, ठीक है ना। What is that reaction वो भी देख लो। सीएफसी का जो क्लोरीन है ना, क्लोरीन वाला कंपोनेंट मेनली वो काम कर रहा है। तो जो क्लोरीन है ना वो ओजोन से रिएक्ट, मान लो ये क्लोरीन है, ये ऑक्सीजन का ट्राइएटॉमिक ओजोन है, ओजोन से रिएक्ट करके और उसको क्या बनाता है, ये ऑक्सीजन, अगेन ऑक्सीजन में कन्वर्ट कर रहा है। मतलब अल्ट्रावायलेट ने जो काम किया था, O2 को O3 में बदला था, क्लोरीन O3 को फिर O2 बना देता है, उल्टा रिएक्शन करता है, ठीक है। ये रिएक्शन ऐसे तुमको है नहीं तो, लेकिन ये अब क्लोरीन या सीएफसी जो है it is depleting that ozone layer जो हमको यूवी रेज से बचाता है, तो इसलिए हम इसका इस्तेमाल बंद कर रहे हैं। और चैप्टर का नाम आवर ENVIRONMENT, मतलब हमको अपने ENVIRONMENT की चिंता करनी चाहिए, इसलिए देखो इस बार डिलीट भी, डिलीट भी किया तो इसको नहीं किया गया, बिकॉज हमको इसको लगभग हम हर साल पढ़ते हैं एंड ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए कि हम अपने सराउंडिंग को बचाएं, क्लीन रखें, है ना, जो वेस्ट मैनेजमेंट है, गार्बेज मैनेजमेंट है वो सही से हो, ठीक है। और भाई साहब मुझे लग रहा है कि आयरु को अब ले जाना ही चाहिए, चैप्टर हो गया है समाप्त और मिलते हैं आयरु अब हम अगली बार, ठीक है, विथ कुछ और धमाकेदार चीज, ठीक है। तो इसी के साथ Dabangg सीरीज जो है वो समाप्त होता है एंड आई होप कि तुमको ये जर्नी में मजा आया हो। और ये साल लगभग कहा जा रहा है कि एक्सपेरिमेंटल बैच रहा, ठीक है, बहुत बच्चे इस चीज़ को मानते हैं, बट ठीक है, it was not experimental overall, ठीक है भाई। देखो जो है सिचुएशंस है, इसको हम क्या ही कर सकते हैं, ठीक है। जितना भी एफर्ट्स हुआ उतना आपके लिए, मतलब उतना किया हमने, बाकी आप बताना, ठीक है, कमेंट करके। कुछ और रिक्वायरमेंट होगी will definitely be trying to make, ठीक है। और uh, बाकी आएंगे, अभी तो एग्जाम में समय है, बहुत सारी चीज़ें आएंगी। Thank you and see you. अरे बाय बाय कर दो।
Bye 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 bye. ऐसे नहीं यार आयरू, अच्छे से बाय करो, चलो ऐसे करो bye Airu, bye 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 ना कर रही। चलो ठीक है, bye bye guys, see you next time.